मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। कर्म हमेशा अच्छे कीजिए, सफलता अवश्य मिलेगी। बात करते हैं यहाँ पे तुला लग्न जुलाई का महीना किस प्रकार से रहेगा। मैं डॉक्टर हिरेंद्र आपका स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तुला लग्न जुलाई का महीना ग्रह गोचर किस प्रकार से रहेंगे। जुलाई के महीने में तुला लग्न ये जो राशिफल हम बताते हैं वो लग्नेश के हिसाब से है। कुंडली में अगर फर्स्ट हाउस में सात नंबर लिखा है तो आपका तुला लग्न होता है। उस हिसाब से अगर आप राशि भविष्य देखते हैं तो आपको यहाँ पे संपूर्ण महीने की जानकारी सचोट मिलेगी। ग्रह गोचर देख लेते हैं पहले किस प्रकार से ग्रह गोचर है। तुला लग्न में फर्स्ट हाउस में केतु महाराज बैठे हुए हैं। सप्तम भाव में गुरु और राहु का चांडाल योग बना हुआ है। पंचम भाव में यहाँ पे शनिदेव बैठे हुए हैं। नवम भाव में सूर्य और बुध बैठे हुए हैं। दशम भाव में शुक्रदेव बैठे हुए हैं और एकादश भाव में मंगल बैठे हुए हैं। ग्रहों की स्थिति ठीक है, सिर्फ मैरिज लाइफ को छोड़ के। यहाँ पे कुंडली में बात करते हैं पहले आपका स्वास्थ्य किस प्रकार से रहेगा। यहाँ पे स्वास्थ्य के मालिक बनते हैं शुक्रदेव। फर्स्ट हाउस से देखा जाता है आपका इम्यूनिटी पावर। यहाँ तुला लग्न वालों के लिए मालिक बनते हैं शुक्रदेव, बैठे हैं दसम स्थान में, काफी अच्छी स्थिति में है। लेकिन यहाँ पे सूर्य और बुध जो कि अष्टम में बैठे हुए हैं, ये आपको दिक्कत कर सकते हैं। सूर्य की स्थिति उतनी ठीक नहीं है, तो सूर्य का परिवर्तन होने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत कोल्ड कफ वगैरह ऐसा कुछ हो सकता है, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, पानी हो सके उतना ज़्यादा पीजिए। बात करते हैं मैरिज लाइफ की। पार्टनरशिप मैरिज लाइफ देखी जाती है सप्तम भाव से, और मालिक यहाँ पे बनते हैं मंगलदेव, जो कि मंगलदेव बैठे हैं एकादश भाव में। स्थिति अच्छी है, लेकिन यहाँ पे गुरु और राहु का चांडाल योग बन रहा है। पति और पत्नी के बीच कुछ मनमुटाव हो जुलाई के महीने में। बिजनेस पार्टनरशिप करते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत संभाल के रहने की जरूरत है। आपके साथ फ्रॉड वगैरह भी हो सकता है। पार्टनर अगर पार्टनरशिप अगर आपने की है तो थोड़ा संभाल के रहिए, यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। कुंडली में राहु और गुरु सप्तम स्थान, स्थान में ठीक नहीं माने जाते। जॉब की बात करें तो नवम भाव में बैठे हैं सूर्य और बुध, सत्रह जुलाई के बाद दसम भाव में चले जाएंगे। यहाँ पे आपका जॉब परिवर्तन के योग बने हुए हैं। कोई नई जॉब आपको यहाँ पे मिल सकती है। आप, आपकी जो धारणा है उस हिसाब से आपको जॉब यहाँ पे मिल सकती है। आपकी मनचाही जॉब आपको यहाँ पे प्राप्त हो सकती है। यहाँ पे आपको शुक्र देव की माला अवश्य करनी है। तुला लग्न वालों के लिए मालिक यहाँ पे लग्नेश के बनते हैं शुक्रदेव। शुक्र की माला अवश्य कीजिए। हो सके तो दही और मिश्री तीन बजे से पहले, हर रोज तीन बजे से पहले आप खाना शुरू कर दीजिए। यहाँ पे बात करते हैं भाग्य, कैरियर, बिजनेस किस प्रकार से रहेगा आपका। देखिए, मंगल देव एकादश भाव में बैठे हुए हैं। मंगल का परिवर्तन यहाँ पे आपको नई प्रॉपर्टी या फिर नया वाहन यहाँ दिला सकता है। सत्रह जुलाई के बाद आपको यहाँ पे नए वाहन की प्राप्ति भी हो सकती है। यात्रा प्रवास भी आप कर सकते हैं। कोई विदेश के रिलेटेड अगर आपको कोई इन्वेस्ट किया हुआ है या विदेश में कोई आपके मित्र वगैरह रहते हैं तो वहाँ से आपको कोई प्रॉफिट हो सकता है। तुला लग्न वालों के लिए जुलाई का महीना काफ़ी अच्छा है। तुला लग्न वालों के लिए जो उपाय है वो करना है, हर रोज तीन बजे से पहले दही और मिश्री का सेवन करें, जिससे अगर आपका लग्नेश कमजोर है तो आपको शक्ति प्रदान करेगा। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ।